जब से Pubg इंडिया में बैन हुआ है तब से करोड़ों लोगों के मन में यही सवाल है कि भैया Pubg वापस कब आएगा, ये कभी अनबैन भी होगा कि नहीं। तो मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूँ कि टेंसेंट टीम की तरफ से अभी कुछ दिनों पहले ही एक मीटिंग रखी गई थी और उसमें उनको काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिले थे। तो आओ यार, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेंसेंट टीम की तरफ से जो मीटिंग थी उसमें उनको क्या रिजल्ट मिला और आपका Pubg वापस आ सकता है कि नहीं, कितने परसेंट चांसेस है वापस आने के, और ज़्यादातर चांसेस यही बन रहे हैं कि हमारा Pubg वापस आ जाएगा। और सब चीज़ की डिटेलिंग मैं इस वीडियो में बताने वाला, तो सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को जरूर दबा देना और वीडियो को बिना स्किप करते हुए पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि हम वीडियो सिर्फ पैशन के लिए बनाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो का जो लाइक एम है वो है 1000, तो जल्दी से इसे पूरा कर दो। चलिए अब बात करते हैं अपने टॉपिक को लेकर। तो जैसा कि आपको पता है कि PubG ब्लू होल की है और ब्लू होल कभी भी नहीं चाहेगी कि Pubg इंडिया में बैन हो, क्योंकि Pubg की इंडिया में केवल केवल नहीं बहुत 17 करोड़ बार इसे डाउनलोड किया गया है और डेली इसे लगातार डेढ़ करोड़ लोग खेलते रहते हैं। तो आप समझ सकते हैं अर्निंग कितनी ज़्यादा है। और PubG वाले ये कभी नहीं चाहेंगे कि ये इंडिया में बैन हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो PubG की पॉपुलैरिटी है वो इंडिया में है, क्योंकि इसकी स्ट्रीमिंग मतलब यूट्यूब में सुबह से सुबह एक बजे से लेकर रात के बारह बजे तक स्ट्रीमिंग होते रहती है PubG की। तो समझ सकते हैं कि कई लोग इस PubG से कमा भी रहे हैं और PubG भी कमा रहा है। तो PubG कभी नहीं चाहेगा कि इंडिया में बैन हो। तो इसी को लेकर टेंसेंट कंपनी के थ्रू एक मीटिंग रखी गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि हम इंडियन अथॉरिटी से बात करेंगे और वहाँ पर PubG के मसले को थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो उस मीटिंग में उनको काफ़ी मतलब माइंड में कंफ्यूजन थी कि यार इंडियन अथॉरिटी का रिएक्ट क्या होगा इस चीज़ के बारे में, वो इस चीज़ को समझेंगे कि नहीं। बट अगर आपको नहीं पता तो अभी जैसे मैं बता दूं कि अभी इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर काफ़ी तनाव वाला माहौल है, टेंशन है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वॉर जैसी स्थिति बन सकती है। तो इंडिया ने थोड़ा चाइना को झटका देने के लिए सारे ऐप्स को बंद किया। जैसे बहुत पहले 52 ऐप्स को बंद किया था, लेकिन अब 118 ऐप्स बंद हुए हैं। तो एक प्रकार का हल्का सा झटका देने के लिए इन सारे ऐप्स को बंद किया जा रहा है। और इस ऐप्स में बहुत से हमारे यूज़फुल ऐप हैं और PubG एक ऐसा ऐप है जो हमें अर्निंग भी करवाता है, और अर्निंग मतलब यूट्यूब वाले अर्निंग करते हैं और हम तो मज़े लेते हैं, और मज़ा से बढ़कर जीवन में और कुछ नहीं है। और मैं भी PubG खेलता हूँ, पहले खेलता था पीसी पर, उसमें एमुलेटर से भी खेलता था, बट उसके इंटरेस्ट ख़त्म होने लगा, थोड़ा पढ़ाई का प्रेशर आया तो मैंने उसे छोड़ दिया वहीं पे। बट स्ट्रीमिंग में देखता हूँ अभी भी डायनमो की, मॉर्टल की, स्कॉट की, मतलब बहुत से लोगों की स्ट्रीमिंग देखते रहता हूँ। और अब बात आती है PubG बैन को लेकर। तो PubG की बात कहूँ तो अभी अगर आप PUBG खेलना चाहें तो PUBG खेल सकते हैं, क्योंकि अभी जो इसका आ, सर्वर है ये अभी इंडिया में बंद नहीं हुआ है, ये सर्वर अभी चल रहा है। तो अभी एक दो दिन तक PUBG इंडिया में चलेगा और आप खेल सकते हैं, और जो लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं वो लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। लेकिन जब सर्वर बंद हो जाएगा तो वहाँ पर सर्वर not respond कुछ आता है ना, वैसा वैसा दिखाएगा। और बहुत से लोग कह रहे हैं कि भैया हम कोरियन गेम्स को खेल सकते हैं कि नहीं, जो कोरिया वाला एक वर्जन आता है, आप जानते होंगे, PUBG खेलते हो तो सब जानते ही होंगे, तो वो खेल सकते हैं कि नहीं। भैया मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि देखो PUBG का जो मेन सोर्स है वो एक जगह है, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखो, स्किप मत करना। जो PUBG का मेन सोर्स है वो एक जगह है, और इंडिया का अपना अलग है, अमेरिका का अलग है, चाइना का अलग है, कहीं का पाकिस्तान का अलग है। तो ये मतलब कि एक सेटअप रखी रहती है। तो अगर PUBG ने इंडिया का सर्वर बंद कर दिया तो आप PUBG का नाम भी नहीं ले सकते इंडिया में, मतलब PUBG नाम का कोई चीज़ अब इंडिया में चलेगा ही नहीं, ठीक है। ये चीज़ क्लियर। बहुत सवाल यूट्यूब पे था कि भैया कोरियन वाला खेलने, तो एक जवाब सुन लो, नहीं। लेकिन बहुत से चांसेस है कि PUBG वापस इंडिया में आ सकता है। क्यों आ सकता है ये बता देता हूँ कि टेंसेंट वाले बहुत ही अपने बातों को अच्छे से उनके सामने रखेंगे, इंडियन अथॉरिटी के सामने, जिससे और वो भी समझेंगे कि हाँ भैया। और एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो PUBG है ना वो सिक्योरिटी के मामले में काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने वेबसाइट पर से देखा तो सीरियस काफ़ी ज़्यादा है। और इंडिया वालों के कहने से ये अपडेट करेंगे, अपने सिक्योरिटी लेवल को अपडेट करेंगे और इसमें इम्प्रूव लाएंगे, और जब और जब इम्प्रूव कर लेंगे तब बात करेंगे। और बहुत चांसेस है कि इंडिया वाले बात मान जाएंगे, PUBG वापस आ जाएगा। और बहुत सी उम्मीदें हैं, करोड़ों लोगों की उम्मीद है कि PUBG वापस आ जाएगा, एक बार फिर हम विनर विनर चिकन डिनर करेंगे। तो बहुत से आसार हमें अभी भी दिख रहे हैं। I hope PUBG वालों की हालत अभी बहुत ख़राब है, मैं समझ सकता हूँ भैया, टाइम पास कैसे करें, ना कहीं बाहर जाना है ना ही कुछ करना है, तो टाइम पास करना है। तो PUBG आ सकता है, क्योंकि अगर टेंसेंट वालों की मीटिंग सक्सेसफुल रही, वहाँ से पॉजिटिव रिजल्ट आए, तो PUBG हमें कुछ हफ्ते, दो हफ्ते या महीने भर के अंदर वापस आ सकता है, बैकअप मिल सकता है। अब भले हमें अपना अकाउंट मिले ना मिले उसको छोड़ो यार, अकाउंट लेके क्या करोगे जब गेम ही नहीं रहेगा तो। अभी गेम की चिंता करो, सारा फोकस गेम पे करो, गेम आएगा कि नहीं। तो फाइनल अभी डिक्लेयर ये सीज़न सुन लीजिए कि कोरियन गेम आप खेल नहीं सकते हैं और PUBG वापस आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और एक महीने के अंदर शायद PUBG हमें वापस मिल जाए, क्योंकि PUBG अभी पूरी तरह से बैन नहीं हुआ है, लोग अभी भी PUBG खेल रहे हैं, सर्वर बंद नहीं हुआ है। लेकिन जिस दिन सर्वर बंद हो जाएगा उस दिन PUBG बंद हो जाएगा, ये बात आप सुन लीजिए। तो अभी PUBG का खेलिए, मज़ा लीजिए। और कोरियन की जहाँ तक बात है तो वो आप नहीं खेल सकते हैं अगर PUBG का सर्वर बंद नहीं हुआ तो।
ठीक है, अगर सर्वर बंद हो गया तो PUBG का नाम भी आप नहीं ले सकते हैं, PUBG नाम की कोई चीज़ इंडिया में नहीं चलेगी। तो यही पूरी लगभग कहानी थी इस वीडियो की। तो टेंसेंट वालों ने मीटिंग रखी है, देखिए क्या होता है। और ये सब चीज़ें मुझे किसी वेबसाइट से पता चली है, वेबसाइट का नाम कुछ चाइनीज़ टाइप में लिखा था, तो उसे मैंने हिंदी में ट्रांसलेट किया तो मुझे पता चला कि हाँ भैया चलो कुछ उम्मीदें तो अभी भी ज़िंदा हैं और उम्मीद को ही, उम्मीद की किरण हमें दिख रही है। यही पूरी कहानी है दोस्तों, PUBG वापस आ सकता है। फाइनली सुन लीजिए, PUBG वापस आ सकता है। इस खुशी में PUBG वाले आज रात की नींद चैन से सोएंगे, बहुत सुकून महसूस करेंगे कि हाँ भाई ने आज कुछ अच्छी बात बताई है जिससे हमारे दिल को थोड़ी राहत मिली है। तो इसी बात पे इस वीडियो का लाइक एम जल्दी से आप पूरा कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि लाइक एम पूरा किसी वीडियो का मेरा नहीं होता है। जब भी मैं लाइक एम रखता हूँ तो मैं नहीं कर पाता हूँ। तो इस वीडियो का लाइक एम पूरा कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए कि भैया घबराइए मत, PUBG वापस आ जाएगा। दोस्तों को कह दीजिए देख लो ये वीडियो में बता रहा है, तो शेयर कर दो और बीच वाले आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और जल्दी जल्दी और थोड़ा जल्दी करो यार, कब से वीडियो बना रहा हूँ, वन के सब्सक्राइबर ही नहीं पूरा हुआ। तो सब्सक्राइब करो, नीचे सब्सक्राइबर दिख रहा होगा तो बढ़ा कर देखो बढ़ता है कि नहीं, बढ़ेगा, बढ़ेगा ही ऐसा <laughs> बढ़ेगा बढ़ेगा। तो तब तक के लिए चलते हैं। See you, have a good day and bye bye. Be smart, be safe, घबराओ मत।